Sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार। आज हम ये एक Muffler cap की बात करने वाले हैं। हमारा एक वीडियो है mini Muffler cap, वो बहुत ही पॉपुलर है। उसमें क्या है कि ये टोपी ऊपर बनाई है और उसमें यहाँ पर ये छोटा सा Muffler लगाया है, जैसे ये वाला Muffler लगा है यहाँ, और उसमें बस इतना है कि वो ये आगे ऐसे बंद हो जाता है गले में। उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वो आप देख लीजिएगा। यहाँ पर ये पूरा बड़े Muffler के साथ टोपी लगाई गई है, लेकिन इसमें कुछ बातें ऐसी हैं जिनको आपको समझ लेना ज़रूरी है। ये जैसे टोपी है, इस डिज़ाइन की टोपी जो हमने बनाई है वहाँ पर, उसमें बहत्तर फंदे लेकर बनाई है, वो आपको देखना पड़ेगा। यहाँ पर मैं अभी थोड़ा सा ये डिज़ाइन बता दूंगी आपको, लेकिन ये एक और हमारा वीडियो है कि पीछे टोपी को कैसे चार हिस्सों में बांटकर बंद करें, वो भी आप देख सकते हैं। या तो फिर आप नॉर्मल अगर बिगनर हैं तो ये आप टोपी बुनते हुए आइए और फिर दो सलाइयों में, एक सलाई में दो का एक दो का एक करिए, दूसरी सलाई में फिर दो का एक दो का एक करिए, इस तरह से इसको बंद करके आप टोपी बना सकते हैं। ये टोपी को यहाँ पर थोड़ा डेढ़ दो इंच के करीब सिला है और उसके बाद फिर ये Muffler इसमें जोड़ा जाता है। ये तो पहली बात हुई जो ध्यान रखनी है आपको। अब दूसरी बात यह है कि ये जो उल्टे हाथ की तरफ का Muffler है, ये Muffler की चौड़ाई कितनी हो ये आपकी इच्छा के ऊपर निर्भर करता है, और थोड़ा बहुत इसका मैं नाप आपको बता दूंगी, अगर आप ऐसा रखना चाहते हैं तो वो भी रख सकते हैं। तो उल्टे हाथ की तरफ ये हम पहनेंगे और ये Muffler का टुकड़ा हमारा नीचे की तरफ लटकता रहेगा। तो इसकी जो लंबाई है, जो टोपी में आ गई वो तो टोपी में आ गई लंबाई, जो बाहर लटक रहा है उसकी लंबाई ये लगभग पंद्रह इंच के करीब है, चौदह पंद्रह इंच, फोर्टीन फिफ्टीन इंच के करीब है, और ये jhaler अलग से है। इसको हम इतना लेफ्ट साइड की तरफ हम छोड़ेंगे, फिर ये हम Muffler टोपी के साथ लगाएंगे। अब ये जो यहाँ पर हमारा राइट साइड वाला Muffler है, इसको हम इस Muffler से दुगना रखेंगे, डबल। अगर ये पंद्रह है तो इसको हम तीस इंच रख सकते हैं, क्योंकि ये जब हमारा Muffler हम पहनेंगे इसको, तो ये आगे से इस तरह से हमने पहना इसको, तो ये हमारे आगे से होता हुआ पीछे की तरफ करके और हम इसको फिर से अपने आगे की तरफ ला सकते हैं, या तो पीछे की तरफ छोड़ सकते हैं या फिर से आगे की तरफ ला सकते हैं। तो आपको सीधे हाथ की तरफ का जो Muffler की लंबाई है वो लगभग दुगनी रखनी है इससे, बाकी उसके अलावा उससे ज़्यादा कम रखना चाहते हैं तो वो रख सकते हैं। एक और ऐसे भी Muffler जोड़ा जाता है कि दोनों तरफ एक समान लंबाई रख दी, टोपी के सेंटर से Muffler को लिया और टोपी में जोड़ा और दोनों तरफ इक्वल Muffler हो गया, वो भी आप रख सकते हैं। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपको किस तरह से पसंद है। तो आइए अब थोड़ा सा इस डिज़ाइन की बात कर लेते हैं। ये डिज़ाइन कैसा है? वैसे तो ये वाला डिज़ाइन हमने बहुत सारे वीडियोस में बताया हुआ है ब्रायोच स्टिच। और ये टोपी की बात करते हैं पहले तो। ये टोपी तैयार 9 इंच आई है, तो 9 इंच से कम हमको बिल्कुल नहीं चाहिए, ये फ्री साइज़ है। और अगर आप इस तरह की बुनाई डाल रहे हैं तो जो मैं फंदे बता रही हूँ वो आपको रखने हैं, और अगर आप नॉर्मल कोई बुनाई डाल रहे हैं तो 100 के करीब, 100 के करीब आपको फंदे रखने हैं। इस बुनाई में ये फंदे बढ़ जाते हैं, इसलिए 70, 72 के आसपास रखते हैं। और बाकी तो अगर आपको और भी लूज कैप बनानी है, अगर पीछे जूड़ा वूड़ा बनाने के बालों का है, तो आप और भी थोड़े से ज़्यादा फंदे रख सकते हैं। तो ये हमने ये बनाया, 9 इंच हमारा तैयार आ रहा है, लेकिन ये यहाँ पर हमारा लगभग 1.5 इंच के करीब मुड़ भी रहा है। तो ये हम लगभग 11 इंच की कैप हमको चाहिए, तब हम उसको ये ऊपर से इसको इस तरह से मोड़ देंगे तो ये किनारी काफ़ी आरामदायक हो जाती है और सुंदर भी दिखती है। ये फ्रंट से जब हम इसको देखते हैं तो ये काफ़ी सुंदर दिखाई देती है, अच्छी लगती है। तो यदि आपको ऐसे करना है तो आप इसको ये बाद में इसी रंग के ऊन से आराम से हल्के से हल्के हाथों से ये सिल दिया गया है, कुछ विशेष इसमें नहीं किया गया है। तो ये टोपी और Muffler की लंबाई की साइज़ की बात हो गई। आइए अब हम थोड़ा सा इस बुनाई को देख लेते हैं। ये डबल ऊन से हमने फंदे डाले हैं, दो के जोड़े से, मल्टीपल ऑफ टू हमको फंदे चाहिए। डबल सलाई पे फंदे डाले हैं, नहीं तो ये किनारी ना बहुत टाइट हो जाती है, इसलिए इसको हमें ये ध्यान रखना है। ये हम निकाल रहे हैं। पहली सलाई जो है वो एक ही बार बुनी जाती है और उसके बाद जो दूसरी सलाई है वो फिर हमेशा बुनी जाएगी, वही एक ही सलाई रिपीट होगी।
पहला फंदा उल्टे के जैसे उतारा, ऊन अंदर की तरफ है और अगला फंदा सीधा बुना। ऊन अंदर की तरफ लाए, इसको उतार दिया, अगले फंदे को सीधा बुन दिया। ऊन अंदर की तरफ लाए, इसको बिना बुने उतार रहे हैं उल्टे जैसा और इसको सीधा बुन रहे हैं। तो यहाँ पर एक ऊन लिपट रही है। इस तरह से ये हम अपनी पहली सलाई बुनेंगे। ऊन अंदर की तरफ लाए, बिना बुने उतारा और यहाँ से अगला सीधा बुना तो ये लिपट गया, दो हो गए फंदे। पहली सलाई हमने इस तरह से बुनी और ये दो के गुणा से हमारे फंदे थे। अब जो हमें सलाई दूसरी बुननी है वही ये फाउंडेशन रो के अलावा वही ये वन रो रिपीट पैटर्न है। पहला फंदा बिना बुने उतारा और अगले फंदे को अब हम दो का जोड़ा बना रहे हैं और ये बुन दिया। तो यहाँ एक फंदा बढ़ गया और एक फंदा घट गया। ऊन अंदर लाए, इसको उतारा और ये दो का जोड़ा बुन दिया। बस यही लाइन हमको बार बार दोहरानी है और ये हमारा डिज़ाइन अच्छा बन जाता है, थोड़ा मोटा होता है। ये हमारे फंदे बढ़ रहे हैं यहाँ, इसलिए इसमें ये फैल जाती है बुनाई। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आप नॉर्मल बुनाई कोई डालेंगे तो आपको सौ के आसपास ज़रूर फंदे लेने हैं। ये देख लीजिए एक बार, ये वन रो रिपीट जो हमको करनी है, जो एक ही सलाई बार बार रिपीट करनी है वो यही है। एक बिना बुने उतारेंगे, दो का जोड़ा, एक बिना बुने, दो का जोड़ा। इस तरह से ये हम अपना मफलर और टोपी ये हम बुनकर सुंदर सा ये Muffler cap बना सकते हैं। sarada knitting channel में बहुत सारे बुनाई के, क्रोशिया के वीडियोस हैं, आप उनको देखिए और प्लेलिस्ट, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ये सब तो देख ही लिया करिए। अब लास्ट ज़रूरी बात जो है कि मफलर, ये जो हम मफलर बना रहे हैं इसमें कितने फंदे डालें। और ये झालर, झालर के हमारे दो बहुत सुंदर वीडियो हैं जिसमें तरह तरह की झालर बनानी बताई गई है, आप वो देख सकते हैं। और ये जो मफलर है ना, अगर आपको जितना भी आप चाहते हैं, इसकी चौड़ाई जो आई है ये लगभग पाँच इंच आई है, ये पतले की तरफ ही है और इसमें बहुत ज़्यादा मोटा चाहिए भी नहीं होता है। तो आप ये अड़तीस फंदे, चालीस फंदे का ये काफ़ी बड़ा हो जाता है, तो इस वाली बुनाई का आप अड़तीस फंदे के आसपास डाल सकते हैं। और अगर आपको और बड़ा बनाना है तो आप बड़ा भी बना सकते हैं। ये तो देखिए हमारे इच्छा है, जैसी हमारी ज़रूरत है वैसा हम कर सकते हैं। आशा है आपको ये वीडियो भी अच्छा लगा होगा और आपने चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही रखा होगा। अपने मित्रों के साथ शेयर करिए और इसी तरह से अच्छे-अच्छे बुनाई के वीडियोस को देखते रहिए। सब्सक्राइबर बटन के साथ नोटिफिकेशन का बटन भी दबाएं और उसमें ऑल को सेलेक्ट करें, जिससे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। धन्यवाद।